Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. तो आज हमारे पास बहुत ही अच्छा प्यारा सा क्वेश्चन है और इससे पहले जो हमने क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं वो सभी आप देख लेना, ठीक है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छे क्वेश्चंस हैं। और आज हम पढ़ेंगे अगला क्वेश्चन जिसमें हम बात करेंगे electronegativity यानी कि विद्युत ऋणात्मकता। तो कह रहा है विद्युत ऋणात्मकता पर टिप्पणी लिखिए, electronegativity किसे कहते हैं, ठीक है। या आपसे कुछ इस तरह से पूछ सकता है, इस तरह से लिख के दे देगा, कहेगा विद्युत ऋणात्मकता को परिभाषित कीजिए और इसके कारकों को भी समझाइए, यानी कि विद्युत ऋणात्मकता क्या है ये बताना है और इसके कारक क्या है, फैक्टर क्या है वो भी हमें बताना है, ठीक है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Bsc पार्ट वन और ये आपका सेमेस्टर भी कौन सा है, वन, ठीक है। तो चलिए, और साथ ही बताना चाहूँगा, अगर आप ये जो वीडियो है इसका अगर आप PDF फॉर्म डाउनलोड करना चाहें तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप ये PDF फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और आप अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विद्युत ऋणात्मकता को परिभाषित कीजिए और इसके कारकों को समझाइए। ये हो गया आपका पहला क्वेश्चन, ठीक है, electronegativity से। या कह रहा है दूसरा क्वेश्चन इसी में आपसे पूछ लेगा, या ये जो क्वेश्चन है बी आपको दिखाई दे रहा है, ये शॉर्ट में पूछ सकता है आपसे, ठीक है। तो किस तरह से पूछ सकता है, विद्युत ऋणात्मकता तथा इलेक्ट्रॉन बंधुता की तुलना, यानी कि दोनों में डिफरेंस बताना है, ठीक है, electronegativity एंड विद्युत electronegativity और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो हमने पहले पढ़ा था, ठीक है। इससे पीछे शायद उसमें हमने ये पढ़ा था इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होता है, इलेक्ट्रॉन बंधुता। तो चलिए हम बात करते हैं, देखते हैं electronegativity क्या होता है। या ये जो आपको बी दिख रहा है, या इसको इस तरह से पूछ लेगा, विद्युत ऋणात्मकता तथा इलेक्ट्रॉन बंधुता में अंतर बताइए, ठीक है। विद्युत ऋणात्मकता तथा इलेक्ट्रॉन बंधुता में अंतर बताइए, differentiate between electron affinity and electronegativity, ठीक है। तो ये हमारे पास दो क्वेश्चन है, एक लॉन्ग में है, दूसरा हमारा शॉर्ट में भी पूछ सकता है, ठीक है। तो थोड़ा क्वेश्चन लॉन्ग है तो वीडियो थोड़ा सा लंबा रहने वाला है, तो बने रहिए, कॉपी पेन उठा लीजिए और चलिए हम बात करते हैं आंसर की। तो आंसर हमें क्या लिखना है, जो हमारी electronegativity है वो होती क्या है एक्चुअली, मतलब इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचने की पावर को ही हम क्या कहते हैं, electronegativity कहते हैं। कोई अगर एलिमेंट है आवर्त सारणी में जो इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींच लेता है, जिसके पास इलेक्ट्रॉनों को खींचने की टेंडेंसी ज़्यादा होती है, वही क्या कहलाती है उसकी electronegativity या विद्युत ऋणात्मकता, ठीक है। अब दो अणुओं के बीच, भाई दो परमाणुओं से मिलकर किसी किसी अणु का निर्माण होता है, उन दो अणुओं के बीच में जो बॉन्ड बनता है उस बॉन्ड में जो इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं वो इलेक्ट्रॉन किस परमाणु की तरफ, अगर दोनों के बीच में electronegativity का अंतर है, ठीक है, अगर जो दो हमारे पास जो परमाणु हैं इन दोनों के बीच में अगर electronegativity का डिफरेंस है तो ये जो बंध बनाने में इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं, ये इलेक्ट्रॉन स्लाइटली यानी कि थोड़ा सा उस परमाणु की ओर शिफ्ट हो जाएंगे जिधर जिस परमाणु की Electronegativity ज़्यादा होगी, या हम कह सकते हैं इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करने की टेंडेंसी ज़्यादा होगी। तो यही क्या कहलाती है हमारी विद्युत ऋणात्मकता, ठीक है। इलेक्ट्रॉनों को किसी परमाणु किसी अणु में परमाणु किसी पर अणु में परमाणुओं के साझे से बनाए गए बंध में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको अपनी ओर अट्रैक्ट करने की या अपनी ओर खींचने की शक्ति हमारी क्या कहलाती है, इलेक्ट्रॉन बंध विद्युत ऋणात्मकता कहलाती है। अच्छा चलिए हम शुरू करते हैं। विद्युत ऋणात्मकता Electronegativity, ठीक है, मेरे साथ साथ लिखिए जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो पॉलिंग नाम के एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने 1932 में इनने कहा था कि जब दो समान परमाणुओं के मध्य, वो सॉरी दो असमान परमाणुओं के मध्य में, ठीक है, दो डिफरेंट डिफरेंट एटम होंगे हमारे बीच के बीच में सहसंयोजक बंध बनता है। अब सहसंयोजी बंध कब बनता है? इलेक्ट्रॉनों के बराबर की साझेदारी से जो बंध बनता है उसे हम सहसंयोजी बंध कहते हैं। तो साझे का इलेक्ट्रॉन युग्म दोनों परमाणुओं के ठीक बीच में ना होकर, तो जो इलेक्ट्रॉनों से जो बंध बनेगा उनका पूरा युग्म यानी कि पेयर परमाणुओं के बीच में ना होकर कहाँ होगा, एक परमाणु की ओर विस्थापित हो जाएगा, ठीक है, शिफ्ट हो जाएगा किसी दूसरे परमाणु की ओर। जैसे हम बात करें आ, दूसरे परमाणु की ओर शिफ्ट हो जाता है, अभी बताते हैं, ठीक है। वह परमाणु जो इस इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी ओर खींचता है अधिक ऋण विद्युतीय कहा जाता है। अर्थात यह हम कह सकते हैं कि कह रहा है अणु में किसी परमाणु की इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करने की क्षमता को ही उस परमाणु की विद्युत ऋणात्मकता कहते हैं। जैसे अगर हम बात करें हाइड्रोजन फ्लोराइड ले लो, ठीक है, HF की अगर हम बात करें यहाँ पर हाइड्रोजन फ्लोराइड, तो यहाँ पर जो हमारा इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड बनेगा, हाइड्रोजन और फ्लोराइड के बीच में जो बॉन्ड बनेगा, तो ये दोनों एक एक इलेक्ट्रॉन साझा करके बॉन्ड बनाते हैं, हाइड्रोजन और फ्लोराइड ये दोनों एक एक इलेक्ट्रॉन साझा करके क्या बनाते हैं, सहसंयोजी बंध। कौन सा बनाते हैं यहाँ पर, सहसंयोजी बंध बनता है, ठीक है, सहसंयोजी बंध बनता है। अब देखो अगर इन दोनों के बीच में इलेक्ट मतलब Electronegativity डिफरेंस है, फ्लोरीन की Electronegativity ज़्यादा है या इसकी ज़्यादा है, तो इनमें कुछ अगर अंतर होगा तो ये जो इलेक्ट्रॉन होंगे ये दोनों साझे से बंध बना रहे हैं, ये दोनों बंध वाले इलेक्ट्रॉन किसी एक परमाणु की ओर हल्का सा शिफ्ट हो जाएंगे। मान लो ये किधर हो गए, फ्लोरीन की ओर, ठीक है, ये फ्लोरीन की शिफ्ट फ्लोरीन की ओर शिफ्ट होगा। तो हम कह सकते हैं कि ये जो हमारे पास अणु है HF का, इसमें जो Electronegativity है वो किसकी ज्यादा होगी, फ्लोरीन परमाणु की, ठीक है, क्योंकि जो बंध बना रहे हैं इलेक्ट्रॉन वो किसकी ओर हल्का सा शिफ्ट हो रहे हैं, फ्लोरीन परमाणु की ओर शिफ्ट हो रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कि फ्लोरीन परमाणु की Electronegativity ज्यादा है किसकी तुलना में, हाइड्रोजन की तुलना में। तो यही हमारा क्या कहलाता है, विद्युत ऋणात्मकता कहलाता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित, इलेक्ट्रॉन पेयर को अपनी ओर आकर्षित करने की शक्ति। उदाहरण के लिए अगर हम बात करें, कह रहा है हाइड्रोजन फ्लोराइड HF अणु में साझे का इलेक्ट्रॉन युग्म फ्लोरीन परमाणु की ओर विस्थापित हो जाता है, ठीक है, जैसा हमने अभी देखा था, क्योंकि फ्लोरीन परमाणु की विद्युत ऋणात्मकता हाइड्रोजन परमाणु की अपेक्षा अधिक होती है। जो फ्लोरीन होता है उसकी विद्युत ऋणात्मकता हाइड्रोजन हाइड्रोजन परमाणु की तुलना में बहुत ज़्यादा होती है। अगर हम बात करें फ्लोरीन की, तो फ्लोरीन एक ऐसा एटम है जिसकी Electronegativity यानी कि विद्युत ऋणात्मकता पूरी आवर्त सारणी में सबसे ज़्यादा है, पूरी आवर्त सारणी में सबसे ज़्यादा है, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिव मोस्टली तीन ही ऐसे एटम हैं हमारे जिनकी सबसे ज़्यादा है, ठीक है, फ्लोरीन, उसके बाद ऑक्सीजन एंड then nitrogen, ठीक है। ये फोन आपको याद रखना है, phone, fluorine, oxygen, nitrogen, F O N, ठीक है। सबसे ज़्यादा फ्लोरीन की, फिर ऑक्सीजन की, फिर नाइट्रोजन की, ये होता है इलेक्ट्रोनेगेटिव। मतलब ये मोस्टली तीन ही एटम है जो किसी अन्य परमाणु के साथ में ज़्यादा Electronegativity को शो करते हैं। वैसे तो सभी सभी के बीच में कुछ ना कुछ डिफरेंस होता है, ठीक है, अधिक होती है, ठीक है। फ्लोरीन की हाइड्रोजन परमाणु की तुलना में कैसी होगी, Electronegativity ज़्यादा होगी। किसी परमाणु की विद्युत ऋणात्मकता स्थिर नहीं होती है, मतलब उसकी जो विद्युत ऋणात्मकता है वो सेम नहीं होगी, बल्कि भिन्न भिन्न अणुओं में अलग अलग होती है। अब देखो भाई, यहाँ पर अगर हम बात, अभी हमने किसकी बात की थी, एच एफ की, अगर हम बात करें इसी की जगह पर एच सी एल की, तो ये जो एच है, ठीक है, या ये जो सी एल है, यहाँ पर इन दोनों इनकी जो भी Electronegativity होगी, ठीक है, जो भी इनके Electronegativity डिफरेंस होगा, ठीक है। और अगर यहीं पर हम हम बात करें कोई ऐसा मॉलिक्यूल ले लें जिसमें हमारा सी ए आ जाए, ठीक है, B A C L two की अगर हम बात करें तो इसमें जो सी एल टू की Electronegativity होगी वो एच सी एल की Electronegativity की तुलना में कहीं ना कहीं कम या ज़्यादा होगी, मतलब सेम नहीं होगी, ठीक है। जैसे कि एच सी एल में हम सी एल की देख रहे थे, तो अगर B S C L two में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर सी एल टू की Electronegativity इसकी तुलना में अलग होगी, ठीक है। ऐसा नहीं है जो हाइड्रो एच सी एल के बीच में जो बॉन्ड बना है उसकी जो Electronegativity होगी वो इसके बराबर होगी दोनों क्लोरीन की अलग अलग, ऐसा नहीं होगा, ठीक है, डिफरेंस होगी, ठीक है, स्थिर नहीं होगी। यहाँ पर देखो एच एफ मॉलिक्यूल का एग्जाम्पल दिया है इन्होंने, हाइड्रोजन फ्लोराइड, जहां पर फ्लोराइड कैसा मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, यानी कि इसकी इलेक्ट्रॉन इसकी ऋण विद्युतता कैसी है, बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो इस पर कैसा आ जाएगा, जिसकी ऋण विद्युतता ज्यादा होती है मतलब उसकी ओर इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो जाते हैं, जब इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होते हैं तो कैसा आ जाएगा इस पे पार्सली निगेटिव, ठीक है, कैसा आ जाएगा, पार्सली निगेटिव आ जाएगा। और जिससे इलेक्ट्रॉन दूर जाते हैं उस पर कैसा आ जाता है हमारा, पार्सली पॉजिटिव आ जाता है, ठीक है। तो हाइड्रोजन पे कैसा आ जाएगा आपका, पार्सली पॉजिटिव, यानी कि इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो रहे हैं, ठीक है। या ये देखो, ये ये आपको दिखाई दे रहा है हाइड्रोजन और फ्लोरीन, तो ये जो एक इलेक्ट्रॉन आपको दिखाई दे रहा है डॉट वाला, ये फ्लोरीन का इलेक्ट्रॉन है, ये मल्टीपल वाला जो आपको इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहा है ये किसका है, हाइड्रोजन का, ठीक है। ये दोनों हमारे क्या है, इलेक्ट्रॉन, जो फ्लोरीन के पास में एक डॉट वाला इलेक्ट्रॉन, एक मल्टीपल, ये किसका है, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन, और ये किसका, इसका खुद का इलेक्ट्रॉन। तो दोनों इलेक्ट्रॉन बंद बना रहे थे जो वो थोड़ा स्लाइटली किसकी ओर विस्थापित हो गए, ये फ्लोरीन परमाणु की ओर में, ठीक है। तो यहाँ कह सकते हैं कि जो हमारा एच एफ में जो फ्लोरीन मॉलिक्यूल है उसकी Electronegativity ज्यादा है, ठीक है। अब इसके दो दो कारण होते हैं।
निम्न दो कारण, एक क्या है, कह रहा है विभिन्न ऑक्सीकरण अवस्थाओं में आयन पर भिन्न भिन्न आवेश होता है, जिसके कारण आयनिक त्रिज्याएं भिन्न भिन्न होती हैं। भाई जब कोई भी मॉलिक्यूल है हमारा, उसमें जितने भी परमाणु होंगे उन सभी परमाणुओं की जो ऑक्सीडेशन नंबर होगी, यानी कि ऑक्सीकरण अवस्थाएं होंगी, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, आयन पर भिन्न भिन्न आवेश होगा। अगर हम एच एफ की बात करें, किसकी बात करें, एच एफ की। अगर मैं एच एफ में एक्स की ऑक्सीडेशन नंबर निकालूं तो उसका क्या लिखूंगा मैं, एक्स प्लस इस पे कितना होता है, हाइड्रोजन पे सभी जानते हैं प्लस का वन होता है, तो प्लस का वन इक्वल टू जीरो। ये फार्मूला होता है किसी भी परमाणु की ऑक्सीडेशन नंबर निकालने का फार्मूला, ठीक है। जिसकी ऑक्सीडेशन नंबर निकालते हैं हम उसको क्या मान लेते हैं, उसको हम मान लेते हैं एक्स, ठीक है। बाकी जितने भी परमाणु उस अणु में विद्यमान रहते हैं उनकी सभी की हम संयोजी कोश के इलेक्ट्रॉनों की संख्या या उसकी खुद की ऑक्सीडेशन नंबर लिखते जाते हैं, ठीक है। तो हम तो हमें क्या मिल जाती है, जिसकी हमें नहीं पता है उस परमाणु की ऑक्सीडेशन संख्या हमें प्राप्त हो जाती है। तो भिन्न भिन्न ऑक्सीडेशन संख्या होगी तो सभी पे भी आवेश भी अलग अलग होगा, ठीक है, प्लस का या माइनस का, वही क्या होती है उसकी ऑक्सीडेशन नंबर। यहाँ पर अगर मैं बात करूं, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एच एफ में फ्लोरीन की, एच एफ में हम देख रहे हैं फ्लोरीन के ऑक्सीडेशन नंबर, तो हमें जिसका निकालना है फ्लोरीन को हमने एक्स मान लिया, प्लस हाइड्रोजन के पास कितना होता है प्लस का वन, तो इसका प्लस वन आ गया इक्वल टू जीरो। अब देखो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस का वन, तो हम कह सकते हैं कि इस केस में एच एफ में जो फ्लोरीन की ऑक्सीडेशन नंबर है वो कितनी है, माइनस वन। एफ बराबर कितना हो जाएगा आपका माइनस वन, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर देखो इस पे कितना आवेश है, माइनस वन आवेश है, ठीक है। और अगर हम दू, कोई दूसरा मॉलिक्यूल ले लो, उसमें अगर आप निकालोगे तो ये अंतर इसमें हो जाएगा, ठीक है। यहाँ प्लस का वन है, फिर दूसरी जगह आ सकता है प्लस का टू, माइनस का टू आ जाए, प्लस का वन आ जाए, ठीक है। तो यही अंतर होता है जिससे उनकी आयनिक त्रिज्याएं भी अलग अलग होती हैं, यानी कि भिन्न भिन्न होती हैं, और विद्युत ऋणात्मकता भी भिन्न भिन्न होगी। आयनिक त्रिज्याएं भिन्न भिन्न होंगी तो विद्युत ऋणात्मकता भी कैसी होगी, भिन्न भिन्न होगी, ठीक है। आयनिक त्रिज्या अगर छोटी होगी तो विद्युत ऋणात्मकता कैसी होगी, अधिक होगी। आयनिक त्रिज्या अगर बड़ी होगी आपकी तो विद्युत ऋणात्मकता कैसी होगी, कम होगी, यह ध्यान रखना। कह रहा सामान्यतः परमाणु त्रिज्याएं घटने पर तत्वों की विद्युत ऋणात्मक नियत, नियमित क्रम से बढ़ती हैं। भाई देखो जब परमाणु त्रिज्या घटेगी तो तत्वों की जो विद्युत ऋणात्मकता है वो नियमित रूप से बढ़ेगी, ठीक है। त्रिज्या कम, त्रिज्या कम और आपकी Electronegativity ज्यादा, त्रिज्या ज्यादा और आपकी Electronegativity कम, ठीक है, उल्टा होता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि हमारा ये जो Electronegativity है, ई एन Electronegativity, ये किसकी इनवर्सली, ये होता है हमारा inversely proportional to, inversely proportional to radii, रेडियाई, ठीक है, आयनिक त्रिज्या के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। Electronegativity बढ़ेगी तो आयनिक त्रिज्या घटेगी, आयनिक त्रिज्या बढ़ेगी तो Electronegativity घटेगी आपकी, ठीक है। पहले पॉइंट यही कह रहा है, आपको यही लिखना है, ठीक है। सेकंड क्या कह रहा है, कह रहा है विभिन्न ऑक्सीकरण अवस्थाओं में परमाणु के इलेक्ट्रॉन विन्यास अलग अलग होते हैं। भाई जब ऑक्सीडेशन नंबर उसका अलग अलग होगा तो उसके जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो भी कैसे होंगे, डिफरेंट होंगे, ठीक है। माना अभी हमने देखा था अगर हम फ्लोरीन का ऑक्सीडेशन नंबर निकालें तो किस क्या हो जाएगा इसका, one S two, two S two और ये आपका टू पी सिक्स और सॉरी कितना हो गया, टू पी यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका फाइव, ठीक है, टू पी फाइव हो जाएगा। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये आ गया। अगर हम फ्लोरीन माइनस जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिव जिसका Electronegativity कितनी, ऑक्सीडेशन नंबर कितना है वन, ठीक है, तो इसका कितना हो जाएगा वन एस टू और टू एस टू और ये आपका टू पी फोर ये हो जाएगा आपका, ठीक है। तो ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी कैसा हो जाएगा, भिन्न भिन्न हो जाएगा, ठीक है। ऑक्सीडेशन नंबर अलग अलग होंगी तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी भिन्न भिन्न हो जाएगा, जिससे परमाणु की इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने की क्षमता भी भिन्न भिन्न हो जाएगी, ठीक है, ये ध्यान रखना है। कह रहा है किसी परमाणु की इलेक्ट्रॉन बंधुता और विद्युत ऋणात्मकता दोनों उस परमाणु की इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करने की क्षमता को मापते हैं। भाई ये दोनों चीजें हैं इलेक्ट्रॉन, अभी का इससे पहले हमने पढ़ा था इलेक्ट्रॉन बंधुता, ठीक है, इसके पीछे वाले वीडियो में। तो इलेक्ट्रॉन बंधुता और ये हमारी इलेक्ट्रो विद्युत ऋणात्मकता, ये दोनों वो शक्तियां हैं या हम कह सकते हैं वो राशियां हैं जो हमें क्या बताती हैं, इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की क्षमता होती है किसी परमाणु की, ठीक है। तो हम बस इसमें यही लिख सकते हैं। नेक्स्ट कह रहा है इसी के आगे इलेक्ट्रॉन बंधुता विलग गैसीय परमाणु के लिए प्रयुक्त होती है। अब ये जो विलग गैसीय परमाणु आपको दिखाई दे रहा है ना, विलग, विलग का मतलब होता है कि वह परमाणु जो मतलब मोस्टली हम इनर्ट गैस की इसमें बात करेंगे, यानी कि वह परमाणु होता है जो इजीली अन्य दूसरे परमाणु के साथ अपने इलेक्ट्रॉनों को ना दान कर सकता है और ना ही उससे ग्रहण कर सकता है, ठीक है। तो ये हम क्या, ये क्या कहलाता है हमारा, ये कहलाता है विलग, ठीक है। तो ये हो गया हमारा विलग परमाणु, विलग गैसीय परमाणु के लिए प्रयुक्त होती है, जबकि विद्युत ऋणात्मकता अणु में परमाणु की इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की क्षमता को मापती है। अब ये जो इलेक्ट्रॉन बंधुता है ये किसके लिए होगी, विलग गैसीय परमाणु के लिए, और जो Electronegativity है ये क्या होगी, अणु में परमाणु के बीच Electronegativity यानी इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने की क्षमता को नापती है, ठीक है। तो ये तो आपका हो गया Electronegativity से रिलेटेड। नेक्स्ट अगर इसके बाद में, इसके बाद में आपको क्या करना है, पीरियोडिक टेबल बनानी है जिसमें कि आपको Electronegativity डिफरेंस दिखाना है, ठीक है। पीरियोडिक टेबल बना के क्या करना है आपको, हल्का सा Electronegativity डिफरेंस थोड़ा थोड़ा बताना है। ये हमारी हो गई आवर्त सारणी, ठीक है।
ये आपके सामने आवर्त सारणी है, आपको ये किसी भी तरह से याद कर लेनी है। मोस्टली लोग बच्चे जो है वो जो हमारे ब्लॉक हैं उस फॉर्म में याद कर लेते हैं। ये जो पहला और सेकंड आपको वर्ग दिखाई दे रहा है, फर्स्ट और सेकंड, ये हमारा एस ब्लॉक होता है। क्या होता है? एस ब्लॉक होता है। इसको आपको कुछ इस तरह से याद कर लेनी है, ठीक है। ऊपर से अगर आप नीचे चलोगे तो hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, calcium और फ्रांसियम। तो ये सीधा हो जाएगा आपका हलीना की रब से फरियाद। क्या हो जाएगा? हलीना की रब से फरियाद। नेक्स्ट अगर हम बात करें सेकंड ए ग्रुप की, सेकंड ए वर्ग की या ग्रुप की, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? B E M G C A S R B A R A. तो ये क्या हो जाएगा? बे मक्का सर बारह। क्या हो जाएगा? बी मक्का सर बारह। आपको जिस भी तरह में इजी लगे, जो भी आपको बेपसंद हो, उस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। और इसको आपको बना के आना है। लेकिन जो Electronegativity डिफरेंस है ये आपको बस एक ही परमाणु का याद रखना है, उसके बाद आप सबका निकाल लोगे, ठीक है। अभी बताते हैं किस तरह से निकाल पाओगे। ये हमारा हो गया एस ब्लॉक। उसके बाद में हम चलते हैं पी ब्लॉक को याद करते हैं, ठीक है। यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारा पी ब्लॉक है, ये जीरो ब्लॉक है, ठीक है। तो पी ब्लॉक का अगर हम सेकंड ए की बात करें, ठीक है, फर्स्ट सेकंड यहाँ होगा, ये आपका थर्ड ए, क्या होगा? थर्ड ए है यहाँ पर, ठीक है, थर्ड ए। तो ये क्या हो जाएगा? B A A L G A I N T L. तो इसको लिख देते हैं बैंगन आलू गाजर इन थाली। क्या हो जाएगा? ऊपर से नीचे आने पर बैंगन आलू गाजर इन थाली। अगर हम इसकी बात करें फोर्थ ए की, तो इसमें क्या हो जाएगा? ऊपर से नीचे आने पर carbon, silicon, germanium, strontium, lead. तो ऊपर से जब नीचे आओगे तो हो जाएगा हमारा कसाई जी सन पीबी। क्या हो जाएगा? कसाई जी सन पीबी। और इधर इसमें पढ़ोगे तो हो जाएगा non P Paratha A S Australia S B Saidabad की बी आई बिरयानी। तो नॉन परेठा ऑस्ट्रेलिया की ऑस्ट्रेलिया, नॉन परेठा ऑस्ट्रेलिया का सैदाबाद की बिरयानी। इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें ऑक्सीजन सिक्स ए ग्रुप की, तो ओ एस ओस एस ई से टी ई पी ओ, ओस से टीपो। नेक्स्ट हमारा हो जाएगा यहाँ से फिर कल बाजार आई आंटी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। इधर की अगर हम बात करें तो ही नी अर कर ने एक्स ई रन बनाए, ठीक है, ही नी अर कर ने एक्स ई रन बनाए। तो ये आपको याद करना है। ये जो हमारा डी ब्लॉक रह गया, कौन सा? डी। डी ब्लॉक में सभी हमारे क्या है? संक्रमण धातु, ठीक है, सभी हमारे संक्रमण धातुएं होती हैं। तो इसकी अगर हम बात करें तो इसको आप इस इस वे में लिख सकते हो, S C T I B C R M N F E C O. तो ये हो जाएगा हमारा स्टीव कर मन फ़ी को निक्कू जानता है, स्टीव करमन फ़ी को निक्कू जानता है। आपको केवल एक हिंट चाहिए होती है, ठीक है, इसको लिखने के लिए, तो बस आपको हल्की सी हिंट मिल जाएगी और आप फटाक से उसको लिख दोगे। नेक्स्ट हमारा है, कह रहा है यूजर, बाई को यू लिखना, जेड आर जर, यूजर नब मो टेक रू राह पढ़ आगे चढ़, इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं। नेक्स्ट कह रहा है एल ए, ठीक है, लेंथेनम, ले हाफ टाव, टाव टी ए डब्ल्यू, ठीक है, टाव रे ओस इर पट और एच जी, यहाँ तक आप इसको इस तरह से याद कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको या बस इतना ही यहाँ तक पीरियोडिक टेबल में आपको बनाना है। ये जितने भी एटम हैं पर मॉलिक्यूल्स हैं, तो इन्हीं की Electronegativity आपको किस तरह से याद करनी है। तो देखो सबसे पहले हम बात करें कि हाइड्रोजन की, तो ये ध्यान रखना है कि आवर्त सारणी में जब हम ऊपर से नीचे आते हैं तो Electronegativity जो है वो घटती आती है। ऊपर से नीचे आने पर Electronegativity घटती आती है। पहले तो तेजी से घटेगी, ठीक है, फिर बहुत धीरे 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 घटेगी। पहले जो है शुरू में क्या होगी, तेजी से घटेगी, फिर बहुत धीरे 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 घटेगी। और अगर आप लेफ्ट टू राइट जाते हैं, यानी कि इधर से इधर जाने पर, लेफ्ट टू राइट जाने पर, पी ब्लॉक से एस, एस ब्लॉक से पी ब्लॉक की ओर जब आप जाओगे तो क्या होगी, ये बढ़ेगी, ठीक है। पी ब्लॉक से डी ब्लॉक की, सॉरी एस ब्लॉक से पी ब्लॉक की ओर जब आप जाओगे तो बढ़ेगी, ऊपर से नीचे आओगे तो क्या हो जाएगी, घटेगी। चलिए हम बात करते हैं हाइड्रोजन की, ठीक है। तो आपको जो पहले ऊपर दे रखी है उसको तो याद ही रखना है, ठीक है भाई, कुछ ना कुछ तो याद ही करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि सब हम यूं ही एक लिख लिया बस सबका यहाँ तक हमने लिख दिया, लो आयरन तक, कुछ ना कुछ तो आपको याद ही करना पड़ेगा। आप Bsc पढ़ रहे हैं भाई, Bsc पढ़ रहे हैं, ठीक है, क्या पढ़ रहे हैं, Bsc, तो आपको थोड़ा बहुत तो अपना दिमाग लगाना ही पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं कि जो हाइड्रोजन की Electronegativity होती है वो मोस्टली कितनी होती है, 2.1, यानी कि 2 के अराउंड होती है, ठीक है। हाइड्रोजन से नीचे आ जाओ 1, यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो इन घटी है, यहाँ पर जो घटी है Electronegativity वो पूरा वन घटी है, ठीक, कितनी घटी है, यानी कि वन का अंतर आया। इससे नीचे देखो कितना आया भाई, वन से नाइन, तो हम कह सकते हैं कि पॉइंट वन का अंतर आया, कितना है, पॉइंट वन का। अब देखो पहले में पूरे एक का अंतर आया था, नीचे कितना आया, पॉइंट वन का अंतर है। तो ऐसे ही आपको पॉइंट वन वन का लगभग लगभग अंतर आपको शो कर देना है, ठीक है, पॉइंट वन वन का अंतर आपको लगभग शो कर देना है। पहले में क्या घटानी है, एक का अंतर, उसके बाद आपको पॉइंट वन पॉइंट वन, फिर कहीं पॉइंट वन घटा दिया तो दो में एक से ऐसा रख दिया जैसे इनने दिखाया, पोटेशियम और रूबिडियम की दोनों की एक ही है, ठीक है। नेक्स्ट देखो कैल्शियम और फ्रांसियम, इन दोनों की एक ही जैसी है। तो इस तरह से आप इसको बना सकते हैं। ये यहाँ पर सी ए नहीं है, सी एस लिखा हुआ है, सी एस। इसके बाद जब आप इधर आओगे बेरियम में जब आप आओगे तो इसकी कितनी होती है, दो, ठीक है। भाई देखो यहाँ कितनी थी, इधर को बढ़ेगी, ऊपर से नीचे आने पर घटती है, तो इधर हमने देख लिया पहला जो हमारा था उसमें टू थी, फिर वन, फिर point nine, point eight, point eight, point seven, उसके बाद इधर आओ थर्ड नंबर पे तो बेरिलियम की कितनी वन पॉइंट फाइव। अब इधर जब फोर्थ नंबर पे आओगे तो कितनी हो जाएगी टू, फिर two point five, three, three point five, four, कितनी हो गई वन, वन पॉइंट फाइव, फिर उसके बाद बढ़ती चली गई, पॉइंट फाइव का जो है अंतर इसमें आपको देखने को मिल रहा है फर्स्ट पीरियड में, ठीक है। One, one point five, two, two point five, three, three point one, four, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें एन ए एम जी, तो एन ए का देखो कितना है, ऊपर से नीचे आ रहा है तो घट रही थी ना जीरो पॉइंट वन और जीरो पॉइंट नाइन, इधर कितनी होगी वन पॉइंट टू, यानी कि कुछ ना कुछ इसमें वृद्धि हुई है, लगभग पॉइंट तीन की इसमें वृद्धि होगी। और आगे बढ़ जाओ तो अब देखो इसमें ऊपर से नीचे तक आप देख सकते हो या इधर से इधर, किसी भी तरह से आपको इसको याद रखना है बस, ठीक है। तो आपने अगर ऊपर से नीचे पढ़ते हो तो इस तरह से पढ़ लेना इसको, ठीक है, और यहाँ भी पढ़ लेना। देखो टू, फिर one point five, one point six, one point seven, one point eight, यानी कि पहला जो होगा फर्स्ट पीरियड में जो भी हमारा चेंज होगा वो ज़्यादा होगा, उसके बाद बहुत कम कम आपको चेंज दिखाना है, ठीक है। आप ये जो पहली वाली लिखी है ना फर्स्ट पीरियड वाली, इसको तो आपको याद ही कर लेना है, ठीक है, ये याद हो जाएगी, ठीक है। One, one point five, two, two point five, three, three point five, four, तो ये तो आपको याद हो जाएगी। इसके नीचे आपको करना है हल्का हल्का माइनस करते जाना है, ठीक है। पहले में यहाँ पर देखो बेरिलियम, बेरियम के पास आओ टू, वन पॉइंट फाइव, यानी कि पॉइंट फाइव का इसमें माइनस हुआ है। सेकंड में देख लो टू पॉइंट फाइव कितना है वन पॉइंट एट, यानी कि इसमें कितना अंतर हुआ है, बात करें पॉइंट एट की, इसमें कितना अंतर हुआ है यहाँ से यहाँ तक थ्री और टू पॉइंट वन, तो यहाँ पर कितना हुआ पॉइंट नाइन का अंतर है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर कितना हुआ पूरे वन का अंतर है, यहाँ पर कितना हुआ है पूरे वन का अंतर, ठीक है। तो इस तरह से आपको इसमें Electronegativity थोड़ा सा लिख के बता देना, ठीक है। आवर्त सारणी आपको याद होगी, अगर आपको नहीं याद है तो आपको जिधर से भी याद करने में सुविधा हो अच्छे से आप याद कर सकते हो, उस वे में आप इसको याद कर सकते हो, ठीक है। मैं मुझको तो ऊपर से इधर को याद है और मैं इधर से ही बना देता हूँ, ठीक है। और ये मैंने जो डी ब्लॉक है ये मैंने इस तरह से याद कर रखा जो अभी आपको बताया था, ठीक है। तो ये आपका यहाँ से हो जाएगा पूरा। नेक्स्ट इसके बाद है, ये हमारा आ गया ये।
जी। नेक्स्ट हमारा है इसके बाद प्रभावित करने वाले कारक की बात हम करेंगे। इसमें अब कह रहा विद्युत ऋणात्मकता को प्रभावित करने वाले कारक, ऐसे कौन कौन से फैक्टर हैं जो electronegativity को इफेक्ट करते हैं, ठीक है, फैक्टर अफेक्टिंग द electronegativity. तो हम बात करते हैं कि ऐसे कौन कौन से फैक्टर हैं जो electronegativity को प्रभावित करते हैं, यानी कि जिनसे electronegativity घटे या बढ़े, कम ज़्यादा होती है, ठीक है, या कुछ भी असर नहीं पड़ता। तो देखिए बात करते हैं, सबसे पहले कह रहा है कि ऑक्सीकरण अवस्था, यानी कि ऑक्सीकरण अवस्था अगर चेंज हो रही है तो क्या परमाणु की जो electronegativity है वो भी चेंज होगी या नहीं होगी। तो कह रहा है कि परमाणु पर धनावेश बढ़ने पर उसकी विद्युत ऋणात्मकता बढ़ती है। अगर कोई परमाणु है जिस पर धनावेश बढ़ रहा है, क्या हो रहा है, जिस पर धनावेश बढ़ रहा है, तो उसकी electronegativity कैसी हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। धनावेश बढ़ने पर electronegativity भी बढ़ जाएगी। और कह रहा है ऋणावेश बढ़ने पर क्या होती है, घटती है। जब ऋणावेश बढ़ेगा किसी परमाणु पर तो उसकी electronegativity क्या हो जाएगी, घटती चली जाएगी, ठीक है। अर्थात हम कह सकते हैं कि उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में विद्युत ऋणात्मकता अधिक होती है। ऑक्सीडेशन नंबर हाई कैसा होगा, ऑक्सीडेशन नंबर अधिक, और आपकी जो electronegativity है वो भी कैसी होगी, अधिक होगी। ऑक्सीडेशन नंबर ज़्यादा, electronegativity ज़्यादा, ठीक है। और दूसरे क्या, या इसको हम कह सकते हैं कि धनावेश बढ़ने पर electronegativity बढ़ती है, यानी कि प्लस का चार्ज ज़्यादा बढ़ता जाएगा। प्लस का चार्ज तभी बढ़ेगा जब इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, तभी क्या होगा, उसकी विद्युत ऋणात्मकता बढ़ती जाएगी, ठीक है। और आवेश, ऋणावेश बढ़ने पर क्या होगी, ये घट जाएगी, ठीक है। ऋणावेश बढ़ने पर क्या हो जाएगी, घट जाएगी, यानी कि उसमें इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। जब इलेक्ट्रॉन उसमें हो ही जाएंगे तो वो अन्य इलेक्ट्रॉनों को एक्सेप्ट नहीं करेगा, ठीक है। मान लो फ्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन इस पे आ गया, अब हमने एक इलेक्ट्रॉन और दे दिया, तो ये क्या ऋण, यानी कि इस पे क्या हो रहा है, ऋण आवेश बढ़ रहा है। क्या हो रहा है, इस पे ऋण आवेश बढ़ रहा है। जब भाई इस पे इलेक्ट्रॉन पहले से प्रेजेंट हो रहे हैं आ आके, तो और इलेक्ट्रॉन अगर आप देते चले जाओगे तो ये इलेक्ट्रॉनों को रिपेल करेगा, ना कि अपनी ओर आकर्षित करेगा। तो यही कारण है कि इसकी इलेक्ट्रॉन बढ़ने पर, यानी कि इलेक्ट्रॉन ऋणावेश बढ़ने पर क्या होता है, electronegativity घटती है, ठीक है। और ज़्यादा इलेक्ट्रॉनों को आकर्षित नहीं कर सकता है। बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, फिर क्या होगा, एक समय ऐसा आ जाएगा कि वो इलेक्ट्रॉन आने वाले इलेक्ट्रॉन को ही रिपेल करने लगेगा, तो ये electronegativity क्या हो जाएगी, घट जाएगी। दूसरा कह रहा है परमाणुवीय आकार, यानी कि परमाणु का आकार। अब ये जो electronegativity है ये परमाणु के आकार पे भी डिपेंड करती है, ठीक है, आकार कैसा है।
तत्व का परमाणुीय आकार बढ़ने पर विद्युत ऋणात्मकता का मान घटता है। अभी तत्व का अगर परमाणुीय आकार क्या होगा, बढ़ता जाएगा। मान लो पहले पहले तत्व का आकार ये था, ठीक है, ये दूसरा आकार ये हो गया, तीसरा हमारा ये हो गया, चौथा ये, तो आकार बढ़ रहा है तो Electronegativity क्या हो जाएगी, घट जाएगी, ठीक है, Electronegativity घट जाएगी। ऊपर से नीचे आने पर आकार क्या होता है, बढ़ता है, तो Electronegativity घटती है। इधर से लेफ्ट टू राइट जाओगे तो आकार घटता है, Electronegativity बढ़ती है, ठीक है। तो ये आकार, आकार मतलब इसके बीच में जो इसका न्यूक्लियस होगा, ठीक है, वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनों को कितनी तेज अपनी ओर आकर्षित करेगा। तो आकार छोटा होगा जब तो तेज आकर्षित कर पाएगा, आकार बड़ा होगा तो वहां तक उतना फोर्स नहीं लगेगा, कम कम आकर्षित कर पाएगा, ठीक है। तो ऐसी क्या होगा, Electronegativity घटती जाएगी, कब, जब आकार बढ़ेगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट आप ये लिख सकते हैं। थर्ड पॉइंट कह रहा है नाभिकीय प्रभावी नाभिकीय आवेश क्या है, प्रभावी नाभिकीय आवेश, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है, इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचने का खींचने की शक्ति ही इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कहलाती है। जैसे परमाणु का आकार अगर हम बात करें बढ़ रहा है बढ़ रहा है, तो वे उसके अंदर जो नाभिक में प्रोटॉन है उनकी संख्या भी तो बढ़ेगी, तो वो उस नाभिक में जितने अधिक प्रोटॉन होंगे उतना ही अधिक अधिक ज्यादा सबसे बाहरी कोश में इलेक्ट्रॉनों पर आकर्षक बल लगेगा, ठीक है। जितने अधिक इलेक्ट्रॉन होंगे प्रोटॉन होंगे उसके नाभिक में, उतने ही उस परमाणु की सबसे बाहरी कोश में जो इलेक्ट्रॉन होंगे उन पर उतना ही ज्यादा क्या लगेगा, आकर्षण बल लगेगा, ठीक है। ये कहलाता है हमारा इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। तो कह रहा है इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज यानी कि नाभिकीय आवेश बढ़ने पर विद्युत ऋणात्मकता का मान कैसा होगा, बढ़ जाएगा। नाभिकीय नाभिकीय आवेश क्या होगा, बढ़ेगा। नाभिकीय आवेश बढ़ने पर Electronegativity क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। भैया जब ज्यादा आकर्षण ज्यादा होगा तो Electronegativity बढ़ जाएगी। Electronegativity यही होती है कि इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचने की शक्ति, जब आकर्षण मतलब ज्यादा बढ़ रहा है यानी कि आवेश बढ़ रहा है, नाभिक प्रभावी नाभिकीय आवेश, तो वो इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर और ज्यादा स्ट्रांगली क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि प्रभावी नाभिकीय आवेश बढ़ने पर क्या होता है, Electronegativity का मान बढ़ता जाता है, ठीक है। ये हमारे पॉइंट होगा जो कि हमारे Electronegativity को क्या करते हैं, इफेक्टिव करते हैं, ठीक है, प्रभावित करते हैं। बी आपसे पूछ रहा है, कह रहा है इलेक्ट विद्युत ऋणात्मकता इलेक्ट्रॉन बंधुता में अंतर, विद्युत ऋणात्मकता तथा इलेक्ट्रॉन बंधुता में अंतर, ये आपको यहाँ से डिस्कस करना है हमारे साथ में, ठीक है। तो देखिए इससे पहले हमने पढ़ा था, अभी हमने क्या पढ़ा है, विद्युत ऋणात्मकता। इससे लास्ट वाले वीडियो हमने देखा था कि इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होती है। तो इन दोनों इसको आप देख लें, और ये तो अभी आपने पढ़ा है, ठीक है, विद्युत ऋणात्मकता। तो हम इसके बारे में बात करते हैं, इनमें अंतर क्या होता है। तो सबसे पहले हम बात करें Electronegativity, ठीक है, विद्युत ऋणात्मकता, और इधर क्या हमारा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, ठीक है, इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन को बांध के रखने की शक्ति, और ये इलेक्ट्रॉनों को खींचना, इलेक्ट्रॉनों को खींचना, कितनी तेजी से खींच रहा, ये क्या होता है, इलेक्ट्रॉनों को बांधना, खींचना, बांधना, बस। तो पहले अगर हम बात करें Electronegativity यानी कि विद्युत ऋणात्मकता में, तो विद्युत ऋणात्मकता देखो क्या कहता है, कहता है विलगित गैसीय परमाणु द्वारा इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की प्रवृत्ति का माप है। कोई ऐसा परमाणु जो इलेक्ट्रॉनों को, यहाँ पे लिखा है विलगित, तो विलगित गैसीय परमाणु मोस्टली हम क्या करते हैं, आर्गन, जो भी हमारी अक्रिय गैसें होती है, कैसी अक्रिय, ठीक है, वो, वो क्या करती हैं, किसी परमाणु में किसी अन्य परमाणु के इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करने की कितनी क्षमता है, उसकी कितनी शक्ति है, उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम कहते हैं Electronegativity, Electronegativity, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट में आप ये लिख सकते हैं कि विलगित गैसीय परमाणु द्वारा इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की प्रवृत्ति की नाप है क्या, Electronegativity, ठीक है। इलेक्ट्रॉन बंधुता की अगर हम बात करें तो कह रहा है अणु में, किसी अणु में किसी परमाणु द्वारा सहसंयोजक बंध में से सहभाजित इलेक्ट्रॉन युग्म को आकर्षित करने की प्रवृत्ति की माप है। तो इसमें इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है, इलेक्ट्रॉन बंधुता हमारी क्या होती है, कह रहा है कोई अगर हमारे पास अणु है, उस अणु में किसी परमाणु द्वारा सहसंयोजक बंध में सहभाजित इलेक्ट्रॉनों के युग्म को, किसी अणु में जो इलेक्ट्रॉन युग्म होता है उसको अपनी ओर आकर्षित करने की माप हमारी क्या कहलाती है, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कहलाती है, ठीक है। विद्युत ऋणात्मकता, इसका इसका जो मात्रक होता है वो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में इसको हम प्रेजेंट कर सकते हैं, किलो कैलोरी पर मोल या किलो जूल पर मोल में नापा जाता है, ठीक है। ये तीन इसकी इकाइयां हैं। नेक्स्ट, इसका कोई मात्रक नहीं होता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का कोई भी मात्रक नहीं होता है। इसमें कह रहा है यह विलग आइसोलेटेड परमाणु का गुण है। कैसा, आइसोलेटेड, जो ना इलेक्ट्रॉनों को इजीली चेंज करे, ठीक है ना, आपने इलेक्ट्रॉन दे ना किसी से इलेक्ट्रॉन ले। कह रहा है यह बंधित बॉन्डेड परमाणु का गुण है। बॉन्डेड मतलब इसमें क्या होंगे, बंध बना होगा, ठीक है, किसी अणु में परमाणुओं के बीच में, तो वही शो करेंगे। कह रहा है इसका मान यथार्थ, यथार्थ मतलब निश्चित होता है, ठीक है, क्या होता है, निश्चित, यानी कि कैसा होता है, निश्चित, जिसका कैलकुलेटेड वैल्यू हो। नेक्स्ट इसमें कह रहा है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में इसका मान तुलनात्मक होता है। तुलनात्मक यानी कि भिन्नात्मक, किसी हम दूसरे मान से इसकी तुलना कर सकते हैं, वही क्या कहलाता है हमारा तुलनात्मक। मान लो अगर इसमें क्या इसका निश्चित होता है, अगर हम इसकी बात करें टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, पर एटम, तो इसका मान कितना हो जाएगा, इसकी हम तुलना कर सकते हैं इससे, ठीक है, इसकी हम इससे तुलना कर सकते हैं, ठीक है।
जो इसकी बंधन की अवस्था पर निर्भर करता है। इसकी बंधन यानी कि बंध कितनी तेजी से बना रहा है, कितना स्ट्रांग है, उसी से हम इन दोनों को क्या कर, क्या कर सकते हैं, अंतर बता सकते हैं, ठीक है, तुलना कर सकते हैं एक दूसरे की। नेक्स्ट कह रहा है किसी वर्ग या आवर्त में इसका मान क्रम से बदलता नहीं रहता। किसी वर्ग यानी कि आप ऊपर से नीचे आओगे या लेफ्ट टू राइट जाओगे तो क्रम से नहीं बदलता है। कैसा? क्रम से नहीं बदलता। अभी हमने देखा था ऊपर हाइड्रोजन की जो Electronegativity थी वो कितनी थी, 2.1। उसके बाद हम लिथियम की देख रहे हैं तो, तो लिथियम की कितनी आ गई थी, 1.0। उसके बाद सोडियम की हमने देखी थी तो कितनी आ गई थी, 1.9। अब देखो यहाँ पर ये पहले हाइड्रोजन और लिथियम के बीच में आपको कितना अंतर मिल रहा है, 1.1 का अंतर मिल रहा है। कितना? 1.1 का अंतर। इसके बाद इसमें देखो लिथियम और सोडियम में इसमें आपको 0.1 का अंतर मिल रहा है। तो ये क्रम से नहीं घट रही है, मतलब क्रम से नहीं घट रही है, ठीक है। पहले तेजी से घटेगी फिर धीरे धीरे घटेगी, तो इसमें कोई भी रेगुलर मैनर में ये नहीं घट रही है, ठीक है। इसमें अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में तो कह रहा है आवर्त या वर्ग में परिवर्तित तो होता रहता है, चाहे आप ऊपर से नीचे आ जाओ चाहे लेफ्ट टू राइट जा आओ, ये कैसा होता है, एक रेगुलर वे में मतलब बदलता रहता है, कभी कम कभी ज़्यादा, ठीक है। तो ये तो हमने पढ़ लिया हमारा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होता है, Electronegativity क्या होता है, ठीक है। मोस्टली हमारा क्या था, Electronegativity, मोस्टली हमने क्या पढ़ा था क्वेश्चन में, Electronegativity. और दूसरा पूछा था Electronegativity और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में डिफरेंस। तो ये हमारे दो क्वेश्चन यहाँ से कंप्लीट होते हैं, ठीक है, Electronegativity और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में डिफरेंस, ठीक। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारे वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए फिर से एक नया और अच्छा सा क्वेश्चंस लेके आएँ, ठीक है। और साथ ही साथ आप इस वीडियो का जो आज हमने पढ़ा था इसका अगर आपको PDF फॉर्म चाहिए, मैं फिर बता रहा हूँ, तो आप क्या कर सकते हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है, जहाँ से आप अपने इस वीडियो के PDF फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे आप अपनी पढ़ाई को सुचारू रूप से कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। बने रहिए हमारे साथ, हम इसी तरह से बहुत ही इंपॉर्टेंट जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके Bsc पार्ट वन सेमेस्टर वन के लिए, वो सभी हम यहाँ पर आपको डिस्कस कराएंगे। और हमारे जो ऑब्जेक्टिव थे, ठीक है, एमसीक्यूज।
एमसीक्यूज वो हमने सभी करा दिए, ठीक है। फर्स्ट से लेकर आपकी एट यूनिट तक सभी हमने एमसीक्यूज करा दिए, जिसमें लगभग लगभग आपके होंगे वन एट्टी के आसपास, वन सेवेंटी टू एट्टी ये आपको यहाँ पर क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। One eighty two one से one eighty two one seven, ठीक है, ठीक है। तो इतने क्वेश्चन हमने आपको यहाँ पर एमसीक्यूज करा दिए, ठीक है। तो अपनी बेहतर पढ़ाई के लिए बने रहिए हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए कुछ एक नए नए प्रकार से और अच्छा करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। Thank you.